मैं तो ऐसे कांपने लगी, मैं सीढ़ियों में भी कैसे आऊँ, बच्चा भी गोद में, मैं तो मैं खुद रोने लगी। उन्होंने चावल लिए थाली में उठाई पुठाई ली, इतनी जोर के मारे, मेरे भी ऐसे लग रहा जैसे दर्द हो रही हो चावलों से मुंह पे ना, किसको इसने मेरी तरफ देखा, इतनी मोटी मोटी आंखें।
Hey everyone, welcome back to my new horror story time. आज वैसे horror storytime का डे था नहीं, आज नॉर्मल व्लॉग होना चाहिए था, बट मम्मी आज ना दोपहर में हमें एक किस्सा सुना रही थी बचपन का, अन्नू से रिलेटेड, वो भी हॉरर। तो मैंने सोचा क्यों ना, मम्मी ने सुना दिया मुझे, फिर मैंने सोचा चैनल पे सुना देते हैं। तो मैंने कहा आज हम ये रूल ब्रेक कर सकते हैं, आज मैं दूसरा horror storytime ले आता हूँ इस वीक के अंदर, ठीक है। और बहुत ज़्यादा स्केरी और बहुत ज़्यादा मस्त इंसिडेंट है यार, मैं चाहता हूँ कि तुम सबको ही पता लगे। तो पहले ना मैं बिल्डअप कर देता हूँ स्टोरी, उसके बाद मॉम आगे कंटिन्यू कर लेगी, ठीक है। तो आज की जो स्टोरी है वो अन्नू से रिलेटेड स्टोरी है और हमारे गाँव की स्टोरी है। जो हमारा गाँव है वो उत्तराखंड में है, और उत्तराखंड में जहाँ हमारा गाँव है, तो मैंने तुम्हें पहले ही बताया कि हमारा गाँव पहाड़ों के अंदर है, पहाड़ों के ऊपर होता है, ऐसे मेन सिटीज़ में नहीं है कि काफ़ी सारे लोग होते हैं। पहाड़ तुम्हें दिखते हैं ना, उसमें जो दो चार पांच लाइटें जलती हुई दिखती हैं वो गांव होते हैं बेसिकली, उनमें हमारा गांव है। और मेरे दादाजी के गांव की स्टोरी है। एक्चुअली में मेरे दादा और दादी है नहीं, तो जो दादा वाला हमारे ना, मैं तुम्हें घर बताता हूँ पहले। हमारा घर ऐसे है, एक रास्ता जा रहा है पतला सा, यहाँ पर दादाजी का घर है जो खाली पड़ा है, उसके बगल में हमारा घर है, और इस घर में सिर्फ मम्मी और अन्नू रहता था। और अन्नू कितने साल का था? दो साल का था मम उस टाइम पे।
तेरे को ये स्टोरी कब सुनाई?
मम्मी ने दोपहर में।
तभी बैठा हूँ मैं यहाँ पे कि मेरे से रिलेटेड कुछ है। <laughs> अब तो मैं बैठ जाता हूँ।
बिल्कुल सही है।
और क्या।
तो मैं तुम्हें बताता हूँ कि ये दादाजी का घर था, ये साथ में हमारा घर था, और इस साइड को ना यहाँ पर एक ताई जी का घर था जो काफ़ी बुजुर्ग थे, प्रवीण भैया और उनकी मम्मी के, ठीक है, उनका घर था।
अच्छा, हाँ हाँ।
और इस साइड को जो ये रास्ता जा रहा है ना, पतला सा रास्ता, क्योंकि फिर ऐसे स्टेप फार्मिंग ऊपर को पहाड़ जा रहे हैं, नीचे को पहाड़ जा रहे हैं, नीचे नदी होती है, तो इस साइड को ना जंगल है,
और बेसिकली हमारा गांव ही जंगल के बीच में होता है यार, बस पहाड़, जंगल और बीच में गांव, और गांव के
जंगल के बीच में नहीं,
खेत तो तुमने बोला ही नहीं।
आसपास थोड़े बहुत वो तो इंसान खेती कर ही लेता है, तो इसीलिए प्रॉपर जंगल नहीं लगता, बस गांव खत्म होते ही जंगल शुरू है, मतलब घर खत्म जंगल शुरू, बस।
तो बस मैं तुम्हें ये वाला रास्ता इसलिए बता रहा हूँ कि इसी रास्ते की स्टोरी है ये, आगे जो जंगल के साथ कनेक्ट हो रही है। तो अब आगे की स्टोरी तुम्हें मम्मी बताएगी।
इस
और, और एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, हमारे गांव में ना अब ऐसा है कि सारे के सारे जो गांव के लोग हैं ना, वो काम करने के लिए शहर में चले गए हैं। तो गांव में आधे घरों में या तो ताले लगे हुए हैं और दो दो एक एक लोग रह रहे, रह रहे हैं जो बुजुर्ग हैं। तो पापा भी यहाँ पर थे चंडीगढ़ में, अपनी जॉब कर रहे थे, नाना नानी अपने गांव में थे, दादा वाले गांव में दादा दादी है नहीं, तो मम्मी थी और अन्नू था, अन्नू दो साल का था, तो दोनों अकेले रहते थे।
तो मैं सुनाती हूँ तुम दोनों को वो किस्सा। तो जैसे मतलब हम घर में रहते थे तो गाय भी रखी हुई थी एक, वो गाय इसलिए रखी, वो भी नानी के गांव से लेके, नानी के वहाँ से लेके आए थे हम उस गाय को दूध के लिए कि भाई अनूप के लिए दूध चाहिए, क्योंकि पहले हम यहीं पे थे, फिर हम घर गए, अनूप हुआ तो फिर हम गाँव चले गए, तो फिर गाय के लिए थोड़ा सा घास भी चाहिए था, तो एक दो खेत भी कर दिए वहीं पर नज़दीक नज़दीक के हैं। तो गाय भी रखी हुई थी। डर इतनी लगती थी कि दोपहर में ही बना देना खाना खुना जो है, क्योंकि तब दादाजी को भी छः महीने सात महीने हो गए थे गुजरे हुए, एक साल हो गया था समझो, नहीं तो पहले दादाजी भी थे। गाय भी रखी हुई थी, घास भी चाहिए था, अनूप भी देखना था। कभी कभी आते थे मामा मौसी नानी उधर से, नहीं तो फिर हम ही थे घर में। वैसे सोने के लिए ऊपर वो दीदी आती थी रोज़ मेरे साथ, हमारे साथ रश्मि दीदी आती थी, पर वो लेट आती थी, जब रोटी रोटी खा के अपना स्कूल का काम कुम करके तब आती थी आठ नौ बजे। तो हम जल्दी से सात ही बजे नीचे से ऊपर वाले रूम में चले जाते थे, दर, दरवाज़ा दरवाज़ा बंद करके। तो भाई काम भी करना था। एक दिन क्या हुआ कि भाई इस अनूप को लेके मैंने कहा चल वो सामने वाले खेत में दाल बोनी थी, दाल बोई तो वो थोड़ा सा कुदाल से उसको प्लेन करते हैं, बीज मिट्टी में लगाना था वो। तो अनूप को भी लेगी वहीं पे एक छोटा मैट लेगी वहीं पे बिछा के कि भाई ये भी रहेगा मेरे साथ, तो वहीं पे मैं काम भी कर लूँगी और ये भी देख दोनों काम हो जाएंगे मेरे। किसका काम। थोड़ी देर मैंने पाँच दस पंद्रह मिनट वहाँ पे एक खेत साफ कराया, दाल दूल वो करी। ये तो रो रो के बुरे हाल, बहुत रोने लग गया। मैं सोची भूख लगी होगी, चल भाई रो रहा है तो पहले चुपचाप ऐसे ही बोलती रही, हो गया रुक जा, कुछ खिलौना मिलौना ले के गई थी वहाँ पे, चुप ही नहीं हुआ। मैंने कहा चल भाई अब घर जाती हूँ, हो गया छः पाँच चार पाँच शाम का टाइम हो गया, चल घर चलते हैं। वहीं पे वहीं वाले खेत में जो जहाँ अब घर है उसके साथ वाले खेत में।
साथ में ही है।
तो फिर घर आ गई, फटाफट गाय को घास दिया। ये भी ऐसे ही गोद में लेके ऐसे उस वाले घर में रहती थी गाय भी, दूसरे वाले रूम में पुराने मकान पे, उसको फटाफट घास घूस डाला, वो चुप ही नहीं रहा। चल भाई अब मैं जो दिन की सब्जी थी उसमें रोटी भी नहीं बनाई, उसको भी ऊपर लेगी। रात को थोड़ा दूध गर्म करना था, थोड़ा उनको पिलाना, थोड़ा आप पीना, वो डर के मारे कौन बनाए नीचे खाना, डर भी लगती थी। आज तो लग रहा है कि भाई यहाँ इतनी उस टाइम पे लाइट भी कम थी वहाँ पे, तो थी भी नहीं, हमारी तो थी भी नहीं, पोल लाइट थी एक वहाँ पे बाहर वाली गली वाली, तो उसकी लाइट आ जाती थी, पता नहीं क्यों नहीं लगाई थी लाइट घर में।
स्ट्रीट लाइट
हाँ फिर बाद में लगाई लाइट भी, उस टाइम पे नहीं थी। तो डर के मारे बुरे हाल। जैसे ही ऊपर आए, पहले तक रो ही रहा था या मैंने ध्यान नहीं दिया होगा, इसके मुंह पे देखा ये मुंह लाल करा हुआ और इतनी बड़ी बड़ी आंखें मेरी तरफ। अब इतना रो गया कि आवाज़ भी गला बैठने लग गया। अब मेरे को तो आज भी रोना आ रहा है ऐसे सोच के कि ऐसी भी बात हुई। इसने बुरे हाल कर दिए रो रो के। ये मेरे पे देखता और ऐसे खाली ऐसे ऐसे कर रहा है। मैं मैं तो ऐसे कांपने लगी, मैं सीढ़ियों में भी कैसे आऊँ, बच्चा भी गोद में, मैं तो मैं खुद रोने लगी, इसकी आवाज़ से ज़्यादा मेरी आवाज़ आने लगी। मैं
मतलब जब खेत से तू घर पर आई तब तक ये रो ही रहा था।
रो ही रहा था। फिर मैं दूध पे लगा रही, अपना दूध पिला रही, चुप करा रही हूँ, तभी उन बाहर बैठ के, पर ये चुप नहीं रहा। फिर मैंने ऊपर का लॉक खोला, मैंने कहा चल अब वो नीचे से कटोरी कटोरी लेके रोते रोते ही इसको कि भाई चल अब ऊपर ही चलते हैं, अब तो वो देखी जाए किसको। इसने मेरी तरफ देखा, इतनी मोटी मोटी आंखें, और ऐसे गले में गुट्टू गुट्टू हो रहा, वो ज़्यादा रो लिया ना तो आवाज़ बैठी बैठी सी, और ऐसे देखो कि इतनी मोटी आंखें, आँख पलक झपकाए भी नहीं, ऐसे घूरने लगे। मैं तो डर भी लग गई, दोनों चीज़ हो गई। मैं कहा इसको क्या हो गया, और ऐसे ऐसे कर रही, दूध पे कुछ भी नहीं ऐसे। मैं तो मुड़ के वो ताई जी के पास चलेगी, वहीं पे जो जो वो बुजुर्ग ताऊ ताई थे, तो वो आ रहे थे नीचे गौशाला से अपने हाथ पे डोलू डोलू लेके। कहते क्या हो गया, मैं कहा इसको पता नहीं क्या हो गया, ये रो ही रहा है। तो पहले उन्होंने बोला गिरा दिया होगा कहीं, साथ में ले जाते हैं इधर उधर, तुम्हें काम प्यारा है, बच्चे को गिरा दिया होगा। मैं कहा नहीं गिरा तो नहीं है। कहते घर ले जाओ इस, इस ये टाइम को ही बच्चे को बाहर घुमाने का है। उन्होंने मुझे डांट दिया, कहते इस टाइम गांव में जो है शाम के टाइम बच्चों को बाहर नहीं रखते वहाँ से। तो पहले ही मैंने भी अंदर चले जाना था, पर मैं तब डर के मारे आ रही थी इधर। उन्होंने मेरे को डांट लगाई, फिर मैं आ गई इधर। तो वो दोनों ताऊ ताई आ गए फिर हमारे घर। वो तो उनको देख के भी ऐसे ही ये इतनी मोटी आंखें करके और ऐसे घर कर कर घूर ही रहा।
घूर ही रहा था अभी
ताऊ जी ने <coughs> नहीं कुछ छल चिपट गया था तभी ऐसे घूर के देख रहा था।
यार मैं बचपन से बंदों को डराता हूँ ऐसे से ना।
वो मेरे को भी डांट रहे थे उस टाइम पे। उन्होंने चावल लिए थाली में, उठाई पुठाई ली, इतनी जोर के मारे, मेरे भी ऐसे लग रहा जैसे दर्द हो रही हो चावलों से मुंह पे ना, ऐसे लग रहा। और ऐसे दो ऐसे थप थप मारे गाल पे इसके। तो ये जब वो चावलों के बीज पड़े मुंह पे, तब जाके इसने बाद में ऐसे अच्छी वाली जो जो ऐसे बच्चा रोता है माँ जैसे करा, नहीं तो ये अजीब अजीब कर रहा था। और फिर दूध पीने लग गया, खुद दूध ही पे लग गया तो चुप हो गया। फिर उन ताऊ जी ने वो करके इस पे पिटाई पिटा लगा के दरवाज़ा लगाया, और जहाँ डिमका है वहाँ पहुँचे वो उनको लेके, वो जहाँ खेत था।
जहाँ हमारा खेत था।
फिर उसके बाद वो रात को भी हमारे ही साथ रहे। फिर अगले दिन उन्होंने वो एक इसमें पता नहीं ये यखड़ा रोड यखड़ा रोड टूट बोलते हैं, जोत बत्ती करके पता नहीं क्या करया।
पूजा वगैरह की जो भी है।
फिर उस रात वो हमारे दोनों हमारे यहाँ रहे। फिर ताई जी नहीं बनाई होगी, मेरे लिए भी ले आए वो दो रोटी सब्जी। कहते अब तो नीचे मत जा। फिर वो, वो सोई भी मेरे साथ, इतना डर गई थी मैं। वैसे सोती तो वो दीदी थी ऊपर वाली, तो उस उस दिन वो रहती हैं, बहुत डरावना है।
वैसे ही हमारे
वैसे ही वहाँ का माहौल ऐसा रहता था। फिर अगर बच्चा ऐसे करे, आज का यहाँ पे होता था
वैसे भी यार गांव में है ही कौन, खाली बीस पच्चीस घर, और वो भी खाली पड़े क्योंकि सारे के सारे इधर उधर गए हुए हैं।
कोई भी नहीं था उस टाइम।
कोई इधर चंडीगढ़ जॉब कर रहा है तो कोई दिल्ली, कोई कहीं इंडिया के कोने कोनों में गया हुआ है।
कोई जानवरों की आवाज़ आई है ना रात को तो और भी डर लगती है। जैसे घर के ऊपर एक पेड़ था वो पहिया वाला, उस पे क्या होते हैं उल्लू आउल, जब वो रात को हू हू करता तो और भी डर लगती, कान में उंगली डालनी पड़ती थी। बाप रे वो अभी भी कर रहा है। वो दीदी और मैं करते थे, वो बोलती हाँ है अभी खोला, हाँ भाई है। इतने डरते थे कि
तो उन लोगों की तो
वो तो है।
भाई अजीब अजीब सी, कभी वो सिहार ऐसे दु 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 दौड़ते उधर तो उनकी आवाज़ें आती, तब डर लगता।
आवाज़ भी अजीब होती है बहुत।
फिर वो छा कुछ भूत वो ऊपरी झपटा लग गया था, ऊपरी कोई किसी क्या बोलते हैं उसको,
एक्चुअली हुआ क्या था बच्चे को? अब गांव जो उत्तराखंड के होंगे ना उन्हें पता होगा छौल लगना कहते हैं हमारे यहाँ पे।
हाँ ऊपरी छाया लग गई थी।
अगर कहीं पर बच्चा डर जाए ना या फिर छाया लगी या छौल टाइप में कहते हैं कि डर गया, और वो ना चावल वगैरह मारते हैं गांव वाले लोग और वो ठीक भी हो जाता है।
हाँ। उसके बाद तो एक दो हाँ करी थी।
पूजा वगैरह करते हैं यार।
दो तीन
हाँ तो पूजा वगैरह करने के बाद निपटता है ये सब कुछ।
तीन चार महीने बाद तो हम सब आ ही गए थे, तब नीचे ही आ गई थी मैं।
उसके बाद तो चंडीगढ़ ही आ गए थे, फिर मैं रोनी भी फिर हो आ गए थे। फिर उसके बाद तो हम फिर वेकेशन की तरह ही जाते थे हमेशा ना, कि साल में एक बार गए गाँव, फिर साल में एक बार गाँव गए।
हाँ।
अंकित रोनी भी नीचे आ गए थे क्योंकि वो तो पैदा भी नहीं हुए थे।
हाँ नीचे आ गए थे।
वो खुद ही बोल रहा है।
मैंने कहा फिर उसके बाद हम सब, मैं और रोनी भी आगे थे, मतलब दुनिया में आगे थे।
हाँ।
तभी
अच्छा दुनिया में आ गए थे,
हाँ।
तभी नहीं आए थे तुम तुम, तुम तो बाद में आए
ठीक है ठीक है। हाँ हाँ चल जो भी है पर आ गए थे दो साल का मैं।
क्योंकि उस टाइम तो अन्नू ही दो साल का था, तो फिर मैं और रोनी बाद में पैदा हुए, पर उसके बाद हम हमेशा मतलब वेकेशंस की तरह जाने लगे गाँव में। तो ये अन्नू के साथ हुआ था इंसिडेंट।
तब तब कम के लिए।
तो ये एक वन ऑफ द मतलब पर्सनली एक्सपीरियंस था जो करा था मम्मी ने और अन्नू के साथ हुआ था। तो आज मम्मी ने सुनाया तो मैंने सोचा कि क्यों ना तुम सबके साथ भी शेयर करा जाए। तो अगर तुम सबके पास भी कोई भी ऐसा हॉरर इंसिडेंट है तो तुम कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कर सकते हो, या तो फिर तुम मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो और अपनी स्टोरी मेरे साथ शेयर कर सकते हो। मैं नेक्स्ट टाइम तुम्हारी स्टोरी शेयर करूंगा। तो इस horror storytime को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट हॉरर टाइम में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना अपना ख्याल रखो।